केदारनात यात्रा को सरल और सुलह बनाने की पहल अब महज 30 मिनिट में पूरा हो जाएगा केदारनात यात्रा का सफर चारदाम यात्रा में से एक केदारनात यात्रा को सरल और सुलह बनाने की प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने शुरुआत की है 1267 करोड की लागत से बनने वाले 9.7 किलोमीटर लंबी रोबवे से 30 मिनिट में गौरी कुंड से किदानना पहुचा जा सकेगा आपको बता दे अभी गौरी कुंड से धाम पहुचने में 5 घंटे लगते थे और 16 किलोमीटर पैदल चलना पड़ता था रोबवे बनने से यह दूरी कम हो जाएगी रोबवे निर्माण का कारत दो फेज में होना है पहले फेज में सोन प्रयाक से गौरी कुंड और दूसरे फेज में गौरी कुंड से किदानना तक रोबवे बनेगा असी के दशक से किदानात यात्रा को सुलब बनाने की मांग होती रही है इस दिशा में वर्ष 1975 में गौरिकुन रामबाडा 7 किलोमीटर सड़क भी सुईकृत हुई थी लेकिन 2 किलोमीटर निर्माड के बाद यह सड़क वन अधिनियम के कारण फाइलों में कैद होकर रह गई वर्ष 2005 में गौरिकुन रामबाडा रोपवे की स्विक्रिती भी मिली तब उत्राखन परेटन विभाग रोपवे निर्माड के लिए नीजी कमपनियों से सर्वेक्षन कराये गया जिस पर निर्माड की लागत 70 करोड बताए गई लेकिन किसी भी कमपनी ने हाथ आगे नहीं बढ़ाए जून 2013 की आपदा के बाद केदानाथ को सड़क से जोडने के साथ ही यातरा को सुलब और सरल बनाने की मांग सोरो से उठने लगी नैशनल हाईवे लॉजिस्टिक मैनेजमेंट लिमूटिट ने रोपवे निर्माड की प्रारम भी कारवाई पूरी करती है शुक्रवार को ब्रधान मंतरी नरेंद्र मोडी ने के दानाथ में रोपवे का श्रमन्यास कर आम यातरियों की वर्षो पूरानी मांग भी पूरी करती है परियोजना से जुड़े अधिकारियों का कहना है कि रोपवे की घुल लंबाई 13 किलोमेटर है जिसका निर्माड दो फेस में होना है अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक शेर सरूर कीजेगा यह है न्यूज रिपोर्टर नेटवर्क आप देख रहे हैं न्यूज रिपोर्टर लाइफ सोच आपकी आवाज हमारे